क्या आपको मालूम है सन 1800 से इस देश में हिंदू-मस्लिम दंगे हो रहे हैं 1926 में पूरे देश में दंगे हुए थे क्या यूपी लहोर मुंबई तमिलाडू कुलकता सब जग अलग अलग वक्तों में दंगे होते रहे हैं तो यह एक गंगा-जमनी तहजीब है यह कहां है अगर इतने दंगे होते रहे इंग कहां है चलिए और तरह से देखते हैं वहाग प्यारी है, यह मैं गेलीलयों की तक्कर की बात मानता हूँ, उस तक्कर की बात मैं मानता हूँ, उस आमारण अंचन से मेटकर को जुकना पड़ा 1939 Congress का दिवेशन सुभास्चंद बोस जीत गए थे Congress अध्यक्ष के लिए सीतर महीं आर गए थे लेकिन गांधी जी ने कहा कि नहीं बोस नहीं मनेंगे वरना मैं छोड़ दूँगा Congress ये वो बहुत कुछ टेंटरम फ्रो किया तो सुभास्चंद बोस ने त्याक पत्र दिया यहां भी गांधी जी के जिद आगे आई अंग्रेजों के खिलाफ भी उन्होंने भूग अरताल करी तो अंग्रेजों को जुकना पड़ा तो लोगों के दिल में ये सवाल है मेरे दिल में सवाल था जब मैं 7th 8th standard में था तो मैंने अपटी टीचर से पूछा था जब जिन्ना ने कहा कि इस देश का partition होगा बटवारा होगा तो गांधी जी ने उसके घर के सामने आमर नंचन क्यों नहीं किया इस सवाल का जवाब कौन देगा मुझे आज तक इस सवाल का जवाब ने मिला खैर उसके बाद जिन्ना अडगे तो partition हुआ 47 में partition में करीबन 15-20 लाख dead bodies जो Hitler नहीं कर पाया 15-20 लाख dead bodies हमने देखी कुछ करोड एक डेड़ करोड लोग यहां से उजड़के वहां गए वहां से उजड़की यहां है पूरी human history में इस से ज्यादा dangerous इस से ज्यादा खतरनाक चीज कुछ नहीं हुए शायद वो रवांडा तूटसी में जो problem हुई वो ही इसकी टकर की problem होगी सैंक्डों सैंक्डों औरतों को नंगा करके सड़क पे चलाए जाता था उसे पिंड यात्रा कहते थे इतनी दर्दनाक चीज बट यह हुआ क्यों and who failed किस वज़े से इतना बड़ा partition हुआ सिर्फ एक वज़े से कि Muslims ने कहा हम आपके साथ नहीं रहेंगे और आप बकवास आज भी करे जा रहे हूं उनके पास पैसे थे यह था camp बोल दिया जाता था वहाँ camp में रहते थे बहुत तकलीफों से उन्होंने 20-30 साल बिताए अब तो वो लोग नहीं है गुजर गए लेकिन उनकी वो दर्द की वो जो रॉंटे खड़े कर देने वाली उनकी कहानिया थी वो कहानिया जिन्दा है वो लोग जिन्दा नहीं है पर वो कहानिया जिन्दा है और याद रखिएगा कहानिया अपने hero से अपने character से ज्यादा उम्र रखती है Jesus चले गए कहानिया है Ram चले गए Christian चले गए उनकी कहानिया चलती है हजारों सालों से तो वो लोग चले गए पर वो कहानिया इस देश के सबकॉंशिस में चली गए हैं कलेक्टिव सबकॉंशिस में वो कहानिया है इसलिए जो आप हिट्रिट देखते हैं हिंदू-मुस्लिम की वो बड़ी abstract सी hatred है उसके कोई shape नहीं है आप मालूम भी नहीं पढ़ता किस वज़ा से या किस चीज के लिए है पर वो है फिर आजादी हो गई सरकार बन गई constitution आ गया उसके बाद फिर अजीब अजीब सी चीजे होने लगी इस देश में शरिया की बाते होने लगी चार शादियां कर सकते हैं हाँ कर सकते हैं शाह बानव आती थी तो पूरा पूरा पार्लियमेंट उल्टा लटक जाता था सुप्रीम कोड को दबाने के लिए ये कुछ अजीब अजीब सी चीजे होने लगी इस देश में तो कभी ये को नहीं कहा गया कि हाँ हम शरिया पूरी तरह लागू करेंगे हिंदू चोर जेल में जाएगा मुसल्मान चोर के हाथ काट दी जाएगे क्योंकि शरिया में ऐसा कहा गया है ये कभी कहा ही नहीं गया किसी प्लैटफॉर्म पर लोगों के दिल में था अब इस सवाल को दबाया कैसे गया कॉंग्रेस यहाथ में ताकत आई अब उसे इस बात से बचना था कि पार्टिशन हमारी वज़े से हुआ हम लोग फेल हो गए तो उन्होंने सारे टेक्स्ट बुक अपने हिसाब से लेके सारे युनिवर्सिटिटी के वाइस चांसलर्स और ये एन से आर्टी सब के हेड्स उन्होंने अपने आदमी भढ़ती करने शुरू किए उन्हीं लोगों को पदमशरी देना शुरू किया उन्हीं लोगों को तमाम मंसब और तमाम तरह की वोई चीफ गेस्ट बनते थे जलसों में सारी टेक्स्ट बुक वैसी छपने लगी जहां बस यहीं बताया जाता था कि देदिया में आजादी भीना कौमों की बढ़िया दावते खा रहे थे रोजा इफतार कर रहे थे कॉंग्रेस बीकेम मचली मार पार्टी उन्होंने मुस्लिम वोटों की फिशिंग स्टार्ट करती यहां से फिशिंग स्टार्ट हुई और अगेन वही बात कैरेट एक बार जब बात समझ में आगी तो फिर जितने नहीं नहीं लीडर आने लगे लालू उमलायम एंड एंड सो ओन मंता बिरन जी सब वहीं फिशिंग में लग गए मैं एक बड़ा इंट्रस्टिंग एक अपना पर्सेप्शन देना चाहता हूं आपको ब्रिटिश जो 47 में इंडिया छोड़के चले गए मान लेजए आजादी के बार वो यहीं रह जाते मान लेजए जैसे साउथ अफ्रिका में वहां से जब अंग्रेश छोड़के गए तो सारे अंग्रेश छोड़के नहीं गए बहुत सारे अंग्रेश वहीं रह गए आफ्रिका में आप उनकी cricket team देखते ना सारे उनके ग्रीम स्मिथ और ओलक और सब उनके ABD सारे उनके प्लेयर्स जो हैं जो नेशनल हीरोज हैं वो वाइट हैं एक दो रबाड़ा वगेबर गर रबाड़ा और वो सब खेल लेते हैं बड़ मुस्ली वाइट खेलते हैं अंग्रीज वहां से छोड़की निगए वहीं रहा गए ख खेल अगर यहां ऐसा होता कि बिटिश यहां रह जाते तो मैं आपको एक मेरा ये एक एक आकलन है तो 20-30 साल बाद एक पॉलिटिकल पार्टी पैदा होती जो उनके वोट की फिशिंग करते हैं और हमें यह समझाया जाता कि हिंदुस्तानी और बिटिश में कभी कोई जंज अगर अंग्रेज़ों के वोट यहां पर होते तो यह जूट चलता रहा और हिंदुस गॉट सिक आफ़ पर कहने का कोई कोई रास्ता नहीं था कोई आउटलिट नहीं था इस बात को कहने का कोई ऐसा चेहरा नहीं था जिसके साथ वह बात कहते कि आमपेथी से हमारी बात कॉंग्रेस ने इस देश की बहुत सेवा किया है अगर इतनी मॉडन आउटलुक के नहरुजी ना होते तो देश यहां तक ना पहुंशता है उतनी भेंकर गरीबी में जब दंगे भी थे वार भी थे नहरुजी ने इस रो के बारे में सोचा आटामिक पावर के बारे में सो इसी के साथ जो गलतियां भी उन्होंने बहुत बड़ी करी एक इतनी बड़ी चीज को elephant in the room जिसको बोलते है डैनासौर आपके सामने खड़ा था आप उसे address उसका solution निकाल पाई कम से कम हां तो कहते डैनासौर खड़ा है और जूट ऐसे ऐसे चलाए जैसे काश्मीर के बार अब पता लगा ये जूट है महराजा हरी सिंग ने ऐसे को साइन ही नहीं किया था ये तो दलाल टाइप के लोगों ने डेड़ साल बाद पौने दो साल बाद लाए 370 और अंबेड कर ने साफ साफ मना किया कि नहीं है ये 370 नहीं लगा हुआ इतनी खराब है ये फिर भी ल सब्सक्राइब करते हैं मेरा मानना है कि हम लोग एक एहसान फरामोश कौम है जी बिल्कु ठीक सुना आपने हम एहसान फरामोश लोग है गुरु अर्जुन देव गुरु तेग बहादुर वंदा बहादुर पाइमती दास हकीकत राय गुरु गोबिन सिंग अपने नाम जब हिंदु कौम इसलामिक रूलर से बहुत परेशान थी, फोस्त कनवर्जन हो रहे थे, बहुत जुल्म हो रहे थे, जजिया वजिया बहुत चीज़े थी, तो इन्होंने हिंदुों को बचाने के लिए यह सब कुर्मानिया दी, किस गुरु को जिन्दा जला दिया गया, किसको गरम तवे पे भून दिया, बात समझ रहे हैं आप, जैसे सबजी बनाते हैं आप, गरम तवे पे जिन्दा भून दिया, किसको आरे में से बीच में से काट दिया, किसको रूई से बांध के जला दिया, किसके बच्चों को दिवार में चिन्वा दिया, किसके बच्च warrior कौम पैदा हुई खालसा पर आजादी के बाद टेक्सबुक कॉंग्रेसिया टेक्सबुक थी सारी इर्फान हवी ग्रोमिला था पर इन समने हमें history पढ़ने शुरू करी और ये कहा गया कि भाई हम बड़े secular है सेकुलर रहो सेकुलर रहो और प्रोग्रेसिव बाते करो अगर आपने ये सब बाते करी तो बड़े आप कम्मुनिल कहला होगे तो हम बड़े कंफ्यूस से हो गए कि क्या करें तो कुछ समझ नहीं आया तो हमने सिखों पर जोग बनाने शुरू कर दिया कल्पना कीजिए हिंदों में से उठी हुई एक कौम जिसने इतने बलिदान दिये आज हम उसके उपर चुटकले बनाते हैं बजाए उस कौम का सिर पर बिठाने के हम उस पर चुटकले बनाने लगे चलिए यह वक्त भी देखा इस देश ने यहां से प्रॉब्लम शुरू ह जिन मुस्लिम रूलर्स के हाथों वह जिससे पुरे लंबे वक्त में वह जोंने तकलीफे सही जैसे बिठिके बिठी चले गए उन मुस्लिम लोगों के हाथ हो जो हमने इतनी तकलीफे सही उनको आजदी के बद हम कुछ आडरेस ही नहीं कर पाए और कंश्यूज होगे कि य 200-300 साल पहले मोदी ने बना दिया अंदर ये अंदर एक cancer है इस गुस्से का एक cancer है जो इस देश को खाये जा रहा था कई सो साल से वो cancer partition में दिखाई दिया आपके दो हाथ काटने पड़े भारार एक पाकिस्तान बन गया एक बंगलादेश बन गया दो हाथ कट गया आपके आपके अंदर इतना बड़ा cancer था लेकिन आप क्या करते हैं आप lipstick लगाते हैं पोडर lipstick लगा के आप कहते हैं भाई everything is well all is well चली इस problem को एक और तरह से देखते हैं तो भारत पाकिस्तान बंगलादेश तीनों को मिला दें तो करीवन करीवन 50 करोड मुस्लिम लोग हैं यह आप रहते हैं यह कहां से आए इतने मुस्लिम तो अरब में भी नहीं है में इतने मुस्लिम नहीं है इस देश में पार्सी भी आए बुद्ध हैं राजपूत हैं सिख्ष हैं बहुत कौम हैं यह क्यों नहीं हो गए 50 करोड इस क्या आंसर है फिर एक दलाल टाइप के जो लोग है उन्होंने नया नरेटिव स्टाट किया यह पिछले 25-30 साल से ज्यादा जोर पक्ड़ा इस नरेटिव ने 20-25 साल से कि यह प्यार से कनवर्ट हो गए यह हिंदुई थे प्यार से कनवर्ट हो गए वरे गुड़ वाह यह कहा गया सूफी संथ आते थे दर्वेश वकीर वकीर आते थे और लोग प्यार से कनवर्ट हो गए मैं आपको एक्जम्पल देता हूं जैसे हमारा एक बहुत बड़ा दे साल में एक भी पार्सी जिन्दा नहीं बचा, सारे देश छोड़के भागे, मर गे, लूट, हत्या, बलातकार, और 25 साल में एक नया इसलामिक मुल्क बन गया, बाद में, जिस मुल्क का नाम पड़ा, इरान, सारे पर्शियंस कहां गए, कुछ भाग के तो हिंदोस्तान भी आ दाष्ट किया है, और वो 25-30 कंट्री टोटल इसलामिक बन गए, और लेटेस्ट, काश्मीर, जब वहां से 3-4 लाग हिंदु भगाए गए, तो वो प्यार से भागे वहां से, और पूरा काश्मीर इसलामिक हो गया, जो बगदादी करता है, खलीफा, खलीफा जो अपना सामराज्य बनाता है, जहां सिर्फ मुस्लिम होते हैं, और अगर गैर मुस्लिम है, तो उन्हें डिम्मी बनके रहना पड़ेगा, खतम होके रहना पड़ेगा, वो कलीफेट है, इसलाम की, इस वक काश्मीर में, ध्यान रखिएगा, यह आपकी गुलदस्ता और काश्मीरियत, जमूरियत, इंसानियत, सब के बीच में एक टेलिफेट बन गई, लेकिन आप कहते हैं, कुछ हुआ ही नहीं है, और जब यह 3-4 लाख हिंदू महा से भढ़ाए गई एक महीने के अंदर, तब कॉंस्टूशन सोरा था, intellectual seminar कर रहे थे, गंगा जमनी तहजी पे seminar कर रहे थे, और इस तरह की तमाम रोजा इफ्तार की दाफतें चल रही थी, happy, everybody was happy, और जो पूरी तरह इसलामीक नहीं बना, उसके टुकडे हुए, जैसे हिंदुस्तान के टुकडे हुए, सूदान के टुकडे हुए, और आपके हमारी जिंदगी में, हमारे lifetime में, सूदन का टुकडे हुए, आज से 15-20 साल के अंदर सूदन कूड़ जाएगा, ये एक process है जो पूरी दुनिया में चल रहा है, आप या तो बहुत भोले हैं, देखते ही नहीं, या आप इतने मूर्ख हैं कि दुनिया में क्या हो रह है, या हो सकता है, सब कुछ हो, चलिए मैं आपके साथ एक exercise करता हूँ, आपके एक दादा होंगे, एक दादा परिवार है, दादा, चाचा, ताउ, बुवा, फूफा, उदर के उनके बच्चे, सब, एक पूरी family, ट्री वो है, एक नाना की तरफ से है, तो एक आदमी करीब इसे 10-15 परिवार उसके आसपास होते हैं, इसके बाद आप college, आपका college, school college, जहां पचास सौ सूडेंट हैं, जिसमें कुछ दोस्त हैं, जो आपके साथ ट्रेवल करते हैं, जिन्दकी बर, फिर आपका महला, आपकी colony, वहां भी आप 10-20 परिवारों को जानते हैं, यूँ कह इसकरता हूँ, पिछले 20-30-50 साल में, ये इन हजार लोगों में से कितने लोग मुसलिम बनें, कितने लोग कनवर्ट हुए, आंसर मिलेगा zero, क्या हुआ, सारे सूफी, दर्वेश, फकीर रेटायर हो गए, IPL देखने चले गए, इसलाम की कशिश खत्म हो गई, दोस्त, जब तक गर्दन पे तलवार ना होना, कोई कनवर्जन नहीं होता, या बहुत सारे पैसे ना हो, कोई कनवर्जन नहीं होता, उसके बद पारलियमेंट पे टैक हुआ, इस देश की पारलियमेंट पे टैक हुआ, और उसमें शामिल अफजर गुरू, उसके सम्मान मे उसके समर्थन में लोग खड़े हैं, हजारो हजारो लोग मुसल्मान खड़े हैं और हमने तब भी कुछ नहीं कहा, इस देश में हाहाकार नहीं हुआ, मुंबई में कुछ साल पहले आजाद मैंदान में एक रैली हुई, किसलिए हुई, रोहिंग्याओं के समर्थन में, आप कोई कुछ कहता ही नहीं, कोई कुछ कहें नहीं पा रहा था, यह चल रहा था इस देश में, तो यह जो एक, यह जो एक हेट है, यह इन दोनों कौमा में रही, और वो एक हेट, वो एक नफरत जो थी, वो कभी, it never became a past history, distant history, कभी नहीं हुआ, वो रोज रहा, कभी वो अवज चलाते हैं, कार चलाते हैं, cycle, scooter, कुछ चलाते होंगे, जब भी आप सड़त में जाते हैं, तो थोड़ा संभल के चलते हैं, लेकिन आपके शहर के जो Muslim area, जब उसमें आप जाते हैं, तो कुछ extra संभल के चलते हैं कि नहीं, extra संभल के, यहां लग गई, तो extra पिटाई होगी, वो जो fear है आपके अंदर, वो जो डर है, वो कमाल की चीज है, जिसको देश कहता है नहीं, एक system कहता है नहीं, लेकिन आपके अंदर है, करोलों लोगों के अंदर है, सौ करोलों लोगों के अंदर है, वो डर, और एक आखरी exercise, जब भी आपको को ज्यान बाटता हुआ, आद जैसे हैं, जिसस, राम, क्रिश्टन, पेगंबर, मौहमद, सब एक जैसे हैं, ना कोई छोटा, ना कोई बड़ा, सब प्यारे इंसान है, सब बढ़ियां है, सब बराबर है, एक पेज पर लिखके उसे बोली जड़ाए, दो-चार मुस्लिम से साइन करा किला, ऐसी चीज की जावाज आएगी उस intellectual की, आपके बाद जिन्दगी में दुबार आने आएगा वो, एक मुसल्मान के साइन ने करा सकता है, इस बात पे, यह सारा ड्रामा हमारे लिए है, तो, जहां से मैंने बात शुरू कर दे थी, कि जो गुस्सा है, यह कई सौ साल का गुस्सा है, जिसक इस बार जब शाहबानों पार्लेमेंट में आएगी, कि हलाला हो गया, कि चार विवा हो गया, कुछ हो गया, इस बार पार्लेमेंट ब्लेकमेल नहीं होगी, वो एक शक्स नहीं है, वो एक इमोशनल बाम है, एक इमोशनल मलहम है, जिसकी इस देश को कई सौ साल से जरुरत और अगर आप सोचते हैं कि एक आदमी क्या कर सकता है तो दोस्त कैसे आकाश में सुराख नहीं हो सकता एक पथर तो तब्यत से उच्छा लो यारो